हेलो स्टूडेंट, आपने देखना शुरू कर दिया स्किल डायरेक्शन। आज हम JNU PhD entrance test के बारे में अपडेट लेकर आए हैं कि आपको किस तरह फॉर्म अप्लाई करना है और क्या क्या इंस्ट्रक्शन है, कहाँ कहाँ सेंटर है और लास्ट डेट कब है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का है कि क्योंकि बहुत स्टूडेंट ने पूछा है कि फॉर्म कब भरा जाएगा और लास्ट डेट कब है और कैसे भरा जाएगा फॉर्म, इसके बारे में बताइए। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे देख लीजिए, ये है, यहाँ पर नोट कर लीजिए, यहाँ पे JNU examination jnuexams.nta.ac.in के वेबसाइट पर आप लॉगिन करके आ जाइएगा वहाँ पे, और यहाँ पर पूरा डिटेल्स आपको अवेलेबल है, देख सकते हैं। यहाँ पर बुलेटिन पढ़ सकते हैं, ये न्यू इवेंट यहाँ पे दिया है, कोई भी अपडेट होगा यहाँ पे आपको जानकारी यहाँ पे मिलती रहेगी। यहाँ पे नोटिस आपको मिल जाएगा JNU के बारे में, यहाँ पे पूरा बुलेटिन मिल जाएगा और कोई भी क्वेश्चन है उससे रिलेटेड यहाँ पे आप देख सकते हैं वहाँ पे कि क्या क्या जो भी क्वेरी है वह क्वेश्चन फॉर्म में दे दिया है वहाँ पे। अब नीचे चलते हैं, देखिए यहाँ पे है ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करने का ये दिया हुआ है, यहाँ पे क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और दिखाता हूँ कि इस एप्लीकेशन में क्या क्या है। तो देखिए यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, वैसे ही खुलने लगेगा। देखिए खुल रहा है ये एप्लीकेशन, टाइम देखिए खुल गया यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए ऑनलाइन आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म दिया है, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस फॉर्म दिया है। यहाँ पे देखिए आपको क्या क्या करना है यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं प्रोसेस पर्सनल डिटेल आपको भरना होगा, क्वालिफिकेशन डिटेल भरना होगा कि आपके क्वालिफिकेशन क्या है। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे, उसके बाद पेमेंट हो गया, उसके बाद आप फाइनल सबमिशन कर सकते हैं। तो ये हो गया। और आगे आपको दिखाते हैं कि किस तरह क्या क्या पूरा देखिए स्टेप बाय स्टेप। देखिए online apply, online registration form करना है, fill the online application form, personal detail आपको स्टेप 3 2 में हो गया और क्वालिफिकेशन हो गया। इसमें 3 में आपको देखिए इम्पोर्टेंट है, यहाँ भी देख लीजिए आपका जो डॉक्यूमेंट का फाइल होना चाहिए इससे नहीं ज़्यादा 200 KB से और 300 KB से इसी के बीच में होना चाहिए आपको, ताकि वह फॉर्म अप्लाई करने में कोई दिक्कत ना हो। देखिए सिग्नेचर आपको है तो आपको 4 से 30 KB के बीच में होना चाहिए, ये हो गया। और अब फ़ोटो का जो साइज होना चाहिए आपको फ़ोटो का, वो आपको होना चाहिए 10 से 20 200 KB के बीच में होना, इससे ज़्यादा नहीं होगा, नहीं तो डाउनलोड नहीं होगा, अपलोड नहीं होगा और फॉर्म अप्लाई करने में दिक्कत होगी। तब फिर आप फ़ोन कीजिए या कमेंट कीजिए। उसके बाद आता है फोर्थ में कमेंट का। यहाँ पे देखिए न्यू रजिस्ट्रेशन दिया है, यहाँ पे आप क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आप पहले रजिस्ट्रेशन हो गए हैं, कर लिए हैं, तो यहाँ पे आप क्लिक करके आप साइन इन होके और फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन के बाद। तो मैं रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करता हूँ और दिखाता हूँ आपको कि क्या क्या इसमें करना है, यहाँ पे क्या क्या भरना है। और क्या क्या यहाँ पे भरना है आपको दिखा देते हैं। मैं बहुत ही धीमे धीमे बना रहा हूँ, बोल रहा हूँ, ताकि आपको हर बात समझ में आए और आपको कोई परेशानी ना हो फॉर्म अप्लाई करने में। तो देखिए यहाँ पे स्टेप बाय दे दिया है आपको पूरा डिटेल्स से। और देखिए स्टूडेंट ने पूछे थे कि कितना फॉर्म लगेगा, फ़ी लगेगा, तो यहाँ पे फ़ी के बारे में भी दे दिया है। जनरल को आपको अगर एक में अप्लाई करते हैं तो आपको 600 रुपये देने पड़ेगा, और दो सब्जेक्ट में अप्लाई करते हैं तो आपको 900 रुपये लगेगा, और तीन सब्जेक्ट में अप्लाई करते हैं तो चॉइस में करते हैं तो आपको 1100 रुपये तक लगेंगे। और उसी तरह OBC, SC ST, PWD और OBC candidate के लिए 350 रुपये लगेगा एक के लिए, और 450 रुपये लगेगा दो के लिए, और तीन के लिए आपको 550 रुपया देना पड़ेगा। और उसी तरह BPL धारी वालों को 200 रुपये लगेगा अगर सिंगल में करते हैं तो, दो में करते हैं तो 300 और तीन में करते हैं तो 400 रुपया देना पड़ेगा। और इम्पोर्टेंट यहाँ पर नोट आप देख लीजिएगा, ये भी इम्पोर्टेंट है कि ये देख लीजिए क्या लिखा हुआ है कि आपको ये देख लीजिए, प्लीज़ सर्विस चार्ज आपको कंसर्न बैंक पेमेंट के करना होगा। ये भी देख लीजिए, fee is submitted through net banking आप कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सर्विस चार्ज भी बैंक लेगा एक्स्ट्रा ऊपर से। और यहाँ पे है कि गेटवे का जो चार्ज होता है, और यहाँ पे बैंकिंग, डेबिट कार्ड और UPS इसी मेथड से आप यहाँ पे अपना फ़ी पेमेंट कर सकते हैं। तो पूरा यहाँ पर डिटेल्स में बताया गया है और स्टेप बाय स्टेप स्कैन करके अपना सब डॉक्यूमेंट रख लीजिएगा। उसके बाद आप रजिस्ट्रेशन करना शुरू कीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करके आप प्रोसेस शुरू कर सकते हैं और यहाँ पे क्लिक करके प्रोसेस कीजिएगा तो शुरू हो जाएगा। इससे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि इस नोटिफिकेशन में और क्या क्या है, ताकि वो आपका जो भी क्वेश्चन है वो आपको फुलफिल हो जाए। इस नोटिफिकेशन पर क्लिक करते हैं और दिखाते हैं आपको पूरा डिटेल्स। तो देखिए फाइनल ये जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी का जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन 2022 है उसका नोटिफिकेशन डाउन हो गया है। प्रोस्पेक्टस पूरा इसमें डिटेल्स जानकारी दिया, वो डाउनलोड कर लिए हैं। तो इसी के बारे में आपको हम बताएंगे पूरा डिटेल्स में। और लेकिन आगे बढ़ने से पहले चाहूँगा कि अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और लाइक शेयर उसके बाद ही कीजिए। अगर आप नए हैं तो उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और देखकर वीडियो मत छोड़ें, क्योंकि आप व्यूअर तो बहुत आते हैं लेकिन सब्सक्राइब कम है उसके हिसाब से, और सब्सक्राइब कम होने से की वजह से हमको बहुत परेशानी हो रही है। तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को। चलिए अब बिना देर किए आगे बढ़ते हैं। तो देख लीजिए एंट्रेंस टेस्ट 2022 लिख दिया है, पूरा प्रोसेस प्रोग्राम के बारे में इसमें दे दिया है, इंफॉर्मेशन बुलेटिन है यहाँ पे पूरा डिटेल्स में है। लेकिन मैं आपको इम्पोर्टेंट बातें बताऊंगा यहाँ पे। देख लीजिए मैंने आपको बता दिया fee details of application fee के बारे में आपको देख लीजिए। यहाँ पे 31 से शुरू हो गया है फॉर्म अप्लाई होना।
31 से शुरू हो गया यहाँ पे, देख सकते हैं जैसा कि 31 से शुरू हो गया है यहाँ पे फॉर्म का अप्लाई होना, और 20 नवंबर तक होगा, ऑनलाइन होगा। लास्ट डेट आपको 20 नवंबर दे दिया है। एप्लीकेशन फ़ी के बारे में आपको हम बता ही दिए, जिक्र कर चुके हैं, और आगे इसको आपको फिर भी लेके एक बार हम दिखा देना चाहते हैं। और उसके बाद है देख लीजिए, ये जो है करेक्शन का भी ऑप्शन आ गया, 2-3 घंटे 3 आवर्स का रहेगा, 180 मिनट का रहेगा, ये भी बता दिया यहाँ पे। फर्स्ट सेशन 9:30 बजे से 12:30 बजे तक होगा, सेकंड सेशन 2:30 बजे से 5:30 बजे तक होंगे। और सेकंड सेशन में दिया है सेंटर, देखिए बहुत लोग पूछ रहे थे सेंटर, तो मैं सेंटर भी बताऊंगा कि कहाँ किस सेंटर पर पड़ा है, वो डिस्प्ले में हर सेंटर को दिखा दूंगा ताकि वो वीडियो में ही देख ले। ये रहा। अब यहाँ पर देखिए वेबसाइट पर यहाँ पर जाकर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और देखिए ये हो गया, एग्ज़ाम ऑनलाइन होंगे, पूरा यहाँ पर डिटेल्स है, यहाँ पर देख सकते हैं, एक स्टेप बाई स्टेप पूरा दिया है, मैंने वो बता दिया हूँ। अब आपको फिर देख लीजिए, इंट्रोडक्शन दिया है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी करा रही है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, और किन किन सब्जेक्ट में निकला हुआ है तो आप देख सकते हैं। लैंग्वेज में है, सोशल साइंस में है, आर्ट एंड एस्थेटिक्स में है, इन्वायरमेंट साइंस में है, कंप्यूटर साइंस में है, फिजिक्स है, मानी लगभग सब सब्जेक्ट में है यहाँ पे। आप इससे देख भी सकते हैं, मैं धीरे धीरे कर सकता हूँ। और सब में है, स्कूल में देख लीजिएगा, स्कूल लगभग हर सब्जेक्ट में, सोशल साइंस के हर सब्जेक्ट में है, साइंस के भी है कुछ सब्जेक्ट में, तो यहाँ पे देख सकते हैं। और ये हुआ, आप उसके बारे में पूरा जानकारी है यहाँ पे। रोल ऑफ एरिया इसमें दे दिया है यहाँ पे, और मेजर सब्जेक्ट ग्रुप सब दे दिया है यहाँ पे, और दिया ऑनलाइन सबमिशन जो शेड्यूल बता दिए हैं आपको, और करेक्शन भी दिया है वहाँ पे। 7, 8, 9, 10 दिसंबर 2022 को एग्ज़ाम होंगे आपको। फर्स्ट सेशन सेकंड सेशन में भी बता दिया आपको, कंप्यूटर बेस होगा, मैंने ये भी बता दिया। लैंग्वेज होगा इंग्लिश, ये भी देख लीजिएगा, यहाँ पे मैं पूरा दे दिया है। लैंग्वेज इंग्लिश लैंग्वेज कोर्सेज में have exemption रहेंगे उनको लिख दिया यहाँ पे। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे यहाँ पे, 100 क्वेश्चन रहेंगे आपका एग्जाम में के। तो ये रहा, नो निगेटिव मार्किंग नहीं है आपको, फॉर इनकरेक्ट के लिए। मीडियम आपको बता दें, ये इंपॉर्टेंस चीज़ था। यहाँ पर से सिलेबस आप देख सकते हैं, डाउनलोड सब कर सकते हैं। The question paper for the JNU का जो प्रिस्क्राइब दिया है सिलेबस, यहाँ से आप डाउनलोड करके पढ़ाई भी कर सकते हैं। और रिजर्वेशन पॉलिसी यहाँ पर दिया हुआ है आपको, SC ST और शेड्यूल के लिए आप दिया है। कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में क्या दिया है, the name of caste tribal for the SC ST district state और यूनियन टेरिटरी और of applicant usually place of residence दिया है, SC ST का दिया है आपको। तो ये सब आपको पास होना चाहिए, अपडेटेड होना चाहिए, तत्काल में होना चाहिए। रिजर्वेशन और बैकवर्ड कार्ड का जो सर्टिफिकेट आप अगर रिजर्वेशन का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आपको लिए सर्टिफिकेट होना चाहिए मजिस्ट्रेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बना के रख लीजिएगा, तब अप्लाई कीजिएगा तो बेहतर होगा, क्योंकि बाद में वहाँ पर मांगेंगे यहाँ पे सिलेक्शन के बाद। सिलेक्शन पी 2000। और सबसे इम्पोर्टेंट बात देख लीजिए, आपको सेक्शन 2 में है पीएचडी आपका एक्ट 2016 के स्टेट फ्लोइंग के अनुसार होगा। 2016 के रूल के अनुसार आपका ये होना चाहिए। और ब्लाइंडनेस और पूरा आपको अगर डिसेबिलिटी का है तो आपके पास उसका होना चाहिए। और genuine importance change the candidate category will be allow after the last date specifically, अगर कुछ में चेंज करना चाहते हैं तो लास्ट डेट तक कर सकते हैं। ये इम्पोर्टेंस बातें हैं। 5 agriculture land above residential 1 square feet above तो होना चाहिए। सब तो ये उतना रिलैक्सेशन दिया है यहाँ पर, रिलैक्सेशन आपको मिलेंगे। 55% होना चाहिए। अगर आप SC ST OBC candidate हैं तो आपको यूजीसी के नियम अनुसार आपको 5% का छूट भी दिया जाएगा यहाँ पे, ताकि 5% 50% भी रहेगा आपको तो हो सकता है। एडमिट कार्ड आपको बाद में जारी किया जाएंगे, अपलोड होगा यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपको बता दिया नेक्स्ट में है। एज लिमिटेड देख लिया है, there is no maximum age limited candidate. यहाँ पर देख लीजिए, आपको इसके लिए कोई पीएचडी करने के लिए कोई एज लिमिट नहीं है, आप कोई भी अप्लाई कर सकता है और यहाँ से पीएचडी कर सकता है। रजिस्ट्रेशन एंड एप्लीकेशन प्रोसेस के बारे में यहाँ पर जानकारी दिया है। और पूरा मैं और कोई हमसे छूट जा रहा है तो मैं धीमे धीमे कर रहा हूँ, आप खुद भी पोस्ट करके और देख सकते हैं कि क्या क्या है आपको यहाँ पे। यह है पूरा मैं सब बता दिया हूँ, मैं यहाँ पे पूरा जानकारी दे दी है यहाँ पे। तो ये रहा पूरा पार्ट 1 पार्ट 2 के बारे में पूरी जानकारी। यहाँ पे देख लीजिए फ़ी है तो कोई ज़्यादा फ़ी नहीं लगता है, मैं पहले ही बता दिया हूँ। पेबल फ़ी है यहाँ पे। और इम्पोर्टेंस जानकारी री एप्लीकेशन फ़ी दिया, स्टेप बाय कंप्यूटर दिया है यहाँ पे, फुलफिल कर सकते हैं आप। Application fee payable at the candidate and various category के बारे में दिया है यहाँ पे। तो मेथड ऑफ फी पेमेंट के बारे में भी दे दिया है जो मैंने बता दी। यूपीआई से पे कर सकते हैं, पेटीएम कर सकते हैं, लॉगिन और डेबिट कार्ड से भी पे कर सकते हैं। चैप्टर 3 है एडमिट कार्ड के बारे में यहाँ पर जानकारी दिया है, लेकिन यहाँ पर जान लीजिए कि एडमिट कार्ड आपको अभी बाद में डाउनलोड कर सकते हैं, अभी नहीं होगा, उसके लिए इम्पोर्टेंट डेट निकालेगा एनटीए। तो ये है। और।
और कोई ख़ास जानकारी नहीं है इसमें। अब आपको कोई अगर है तो मैं धीरे धीरे कर देख लेता हूँ, आप देख लीजिएगा। Display of attempt the question papers के बारे में दिया है, तो ये तो सब एग्ज़ाम होने के बाद में दिया है, तो आप तो यहाँ पर देख सकते हैं। प्रोसेस अन कंप्यूटर बेस्ड आपके एग्जाम CBT होगा, वो होगा, तो ये बेसिक चीज़ें हैं। कॉमन सर्विस सेंटर फैसिलिटी आपको पास दिया जाएगा। करस्पॉन्डेंस वीडिंग आउट ऑफ रूल दिया है, लीगल जुडिशरी ये सब तो नहीं है। ये देखिए आप बोल रहे थे बहुत लोग, ये इम्पोर्टेंस चीज़ें हैं यहाँ पे आपको हम बता दें, ये थोड़ा ज़रूरी है क्योंकि बहुत स्टूडेंट पूछ रहे थे यहाँ पे कि हमारा स्टेट में चाहे हमारे एरिया में सेंटर है कि नहीं, तो यहाँ पर देख सकती हैं, यहाँ पर लिख दिया है किस स्टेट वाइज सेंटर बना दिया है यहाँ पे, तो वहाँ से देख सकते हैं आपके एरिया में है कि नहीं। आंध्र प्रदेश में है, कन्नडा में है, नेल्लोर में है, तिरुपति में है, विजयवाड़ा में है, ये सब ईटानगर में है, अरुणाचल प्रदेश के ईटानगर में है। आप देख लीजिए, बिहार में औरंगाबाद में है, भागलपुर में है, दरभंगा में है, गया में है, पटना में है, पूर्णिया में है, तो लगभग हर स्टेट में है और मेजर स्टेट के कई मेजर डिस्ट्रिक्ट में भी यहाँ पर दे दिया है। तो मैं धीरे धीरे करके अपना डिस्ट्रिक्ट देख लीजिएगा। मैं यहाँ पे पूरा बताना मुश्किल है थोड़ा, और वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा और देर भी होगा, तो इसलिए मैं इसको वीडियो को छोटा करने के लिए बता देता हूँ। धीरे धीरे करके आप मैं ले जा रहा हूँ, आप अपने स्टेट को देख लीजिए, पॉज करके भी देख सकते हैं कि राजस्थान हो गया, सिक्किम हो गया, तमिलनाडु हो गया, तेलंगाना हो गया, त्रिपुरा हो गया, और उत्तर प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया और वेस्ट बंगाल, ये सब में भी में है। और स्कूल दिया है किसमें पीएचडी है, सब्जेक्ट क्या है उसमें दे दिया है, लगभग हर सब्जेक्ट में है। 16 स्पेशल सेंटर और सब्जेक्ट में है यहाँ पे दिया हुआ है यहाँ पे। और पीएचडी और नंबर किस डेट को एग्ज़ाम होंगे कौन सा ये दे दिया है, देख लीजिए यहाँ पे 21 नवंबर, 21 नवंबर सेशन 1, 21 नवंबर 2022 सेशन 1 के 9:30 बजे से 12:30 बजे तक यहाँ पे दिया है। तो ये दिया है वेस्ट एशिया और फील्ड ऑफ स्टडी दे दिया है यहाँ पे। ये यहाँ पे ये सेशन 1 21 नवंबर 21 नवंबर को दिया है यहाँ पे, और सेशन 2 21 नवंबर दे दिया है। और यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट दिया है, हिंदी, तमिल, कंपैरेटिव लिटरेचर, और ये 21 ये दे दिया है पर्शियन सोशल सिस्टम 22 नवंबर।
ये दे दिया है यहाँ पे। और ये 22 नवंबर 2022 यहाँ पे दिया है, देख लीजिए लिस्ट इसमें कौन कौन है, पॉलिटिकल साइंस है, चाइनीज है, लैंग्वेज है। और 23 नवंबर को दे दिया है यहाँ पे हिस्टोरिकल स्टडीज़ है। और 22 है। एक हमको बात समझ में नहीं आ रहा है, एक बार हम फिर इसको देख लेते हैं कि 21 को क्यों दिया है। एक मिनट रुक जाइए। यहाँ पे एग्जामिनेशन डेट 7, 8, 9, 10 दिसंबर 2022 है, लेकिन वहाँ यहाँ पे दे रहा है यहाँ पे 21 नवंबर पर। तो ये हमको जैसा अपडेट होगा मैं बता दूंगा। यहाँ पे सेशन 1 दिया है 21 नवंबर को, 20 नवंबर पर है तो ये, लेकिन यहाँ पे कुछ लिखा नहीं है, हो सकता है करेक्शन का हो। यहाँ पे 22 21 का ही करेक्शन का टाइम, लेकिन ऐसा तो होता नहीं है। देखिए देख लीजिए यहाँ पे और सेशन थर्ड का 19 नवंबर है, यहाँ पे 24 नवंबर यहाँ पे दे रहा है। इस तरह से सबका 34 तो 24 तक दिया है। और पूरा ये वाला करेक्शन, यही लगता है कि करेक्शन माने यानी 4 दिन किन किन सब्जेक्ट वाइज देख लीजिए, यहाँ पे लिखा नहीं गया है, लेकिन मैं आपको बता दूं, क्लियर कर दूं, यहाँ पर लिखा होना चाहिए, लेकिन कहीं लिखा नहीं है यहाँ पे कि करेक्शन का टाइम है। Schedule of examination of JNU 2022 दिया है यहाँ पे। नवंबर में तो एग्जाम हो ही नहीं है, वो तो मैंने आपको दिखा दिया कि दिसंबर में आपका यहाँ पे एग्ज़ाम दे रहा है, तो यहाँ पे दिसंबर में एग्ज़ाम है, लेकिन यहाँ पे दे रहा है कि नवंबर में एग्ज़ाम होने वाले हैं। तो यहाँ पे तो देख लीजिए वेस्ट एशियन स्टडीज़ को दिया है यहाँ पे 21 तारीख को है यहाँ पे, और नवंबर नॉर्थ ईस्ट को दिया है, यानी कि आपको डेट वाइज आप किस डेट को कौन सा है करेक्शन का उसका दिया है, यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे उसके अनुसार आप अपना एडिट करना होगा तो कर सकते हैं। देखिए 24 को किस सेशन में दिया है, लेकिन ये लिखा नहीं है, हमको लगता है जैसा मैं बता रहा हूँ आपको यही हो सकता है। देखिए आपको इस फॉर्मेट में आपको OBC की सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, SC ST category का सर्टिफिकेट इस फॉर्मेट में होना चाहिए, ये ज़रूरी है, ऐसा ही नहीं बना लीजिए। और सबसे बेहतर होगा कि आप अंग्रेजी में बना के दीजिए तो बेहतर रहेगा। इस तरह OBC का सर्टिफिकेट होना चाहिए, तब भी आपको लिए हो सकता है। और OBC non creamy certificate और पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए, इस तरह से पूरा ये इसी तरह से हर का होना चाहिए आपके पास, तभी होगा, मान्यता होगा यहाँ पे। और उस समय इंटरव्यू के समय आपको ज़रूर देना होगा। और देखिए होगा letter of undertaking using own prescribe undertaking का फॉर्म है, उस समय आपको admission के समय ज़रूरत पड़ सकती है। इनकम सर्टिफिकेट अगर बीकर सेक्शन में लगा रहे हैं तो इनकम सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। अब देखिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो होंगे उसके procedure of hearing of the computer based test का देखिए इस तरह से होगा।
आपका शो करेंगे यहाँ पे रोल नंबर, नाम, यहाँ पर फोटो, यहाँ पे क्लिक करके और आप इस तरह से खुल जाएगा। Welcome to JNU लिखा रहेगा इस तरह से। और उसके बाद आप इस तरह से क्वेश्चन आ जाएंगे, आपको एग्ज़ाम शुरू हो जाएंगे। इस तरह से भर के आपको कैंडिडेट लॉगिन करके आपको डेट ऑफ बर्थ या कुछ लॉगिन करके आप यहाँ से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, एग्ज़ाम शुरू दे सकते हैं। यहाँ पे उसी तरह खुल जाएगा। उसके बाद ये रिमोट कंट्रोल ये सब भर के देना पड़ेगा। इस तरह से जूम इन जूम आउट कर सकते हैं, आपको क्लीन रिस्पॉन्स कर सकते हैं, इस तरह से फ्लैग नेक्स्ट में कर सकते हैं। ये एग्ज़ाम का पैटर्न है। जो पुराने एग्ज़ाम देने वाले होंगे तो जानते होंगे, लेकिन जो नए हैं उसको लिए ये जानकारी महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंस है। और thank करके आप सबमिशन कर सकते हैं इस तरह से फॉर्म आपका एग्ज़ाम। अब देखिए अप्लिकिया फॉर एप्लीकेशन फॉर्म, ये एप्लीकेशन फॉर्म है जैसा आपको मैंने बताया इस तरह से है। और इसमें आपको फॉर्म को भरना होगा, क्लिक करके देख लीजिए वही सेम है, आपको किस तरह से भरना है। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन क्लिक करके आप प्रोसेस शुरू कर सकते हैं। तो इस तरह खुलेगा, आपको सेलेक्ट कर सकते हैं। Have you apply for any other program, तो जिस प्रोग्राम में अप्लाई करना है आप यहाँ से क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं। वहाँ पर पर्सनल डिटेल भरिए, उसके बाद फिर ये पर्सनल एड्रेस भरिए अपना और कैप्चा भर के सबमिट कीजिए। तो आगे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन होने के बाद ये सब ऐसा आ जाएगा और ऐसा आने के बाद आपको कंटिन्यू करके अगर डिटेल्स है सही तो यहाँ पे एडिट, अगर गलत है तो एडिट करके फिर कंटिन्यू कंफर्म डिटेल कर दीजिएगा तो आगे बढ़ जाइएगा। इस तरह से आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा और आगे फिर लॉगिन करके आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा इस तरह से। और उसके बाद फिर आगे बढ़िएगा तो रजिस्ट्रेशन नंबर का फिर एप्लीकेशन फॉर्म और पासवर्ड डाल के यहाँ पे और आगे बढ़िएगा, क्लिक कीजिएगा तो इस तरह से आपके ऑप्शन आ जाएंगे फिर। और फिर आगे फिर अपना जो भी मांगेगा ज़रूर चीज़ें, जैसे बायोटेक्निक सब्जेक्ट हम कर रहे हैं, आपका एड्रेस क्या है, ये सब भर के, आपका सब्जेक्ट है कि स्कूल में है किस में है, तो उस सब भर के आगे आप यहाँ से बढ़ सकते हैं और आगे जा सकते हैं। इस तरह से father's name, mother's name, category आप सब भर के कैप्चा भर के सबमिट करके आगे बढ़ सकते हैं। इसी तरह से देखिए दो कंप्लीट हो गए, एक कंप्लीट है, दूसरा पे है आप यहाँ पे, तो दूसरा भी भर दीजिएगा। इसी तरह से दूसरा आप फुल फिल कर दीजिएगा जो भी इसमें डिटेल्स है, तो आप तीसरे पर अपने आप चला जाएगा क्लिक होकर। देखिए यहाँ पर कंफर्म करके डिटेल्स भरिएगा, वैसा ही आप तीसरे देखिए दो यहाँ पे देखिए दो ग्रीन हो गया, यहाँ पे आपको दिखा देते हैं आपको। देखिए दो हो गया ग्रीन। अब इस यहाँ पे हम आ गए हैं, तो यहाँ से फिर क्लिक करके जो भी है जानकारी मांग रहा है, फोटो अपलोड कीजिए, सिग्नेचर अपलोड कीजिएगा, तो सबमिट कीजिएगा, तो फिर आप आगे चलाइएगा। यहाँ पर ऐसे हो जाएगा ये आपका फॉर्म। फिर बैंक अकाउंट, डेबिट कार्ड आपको फॉर्म के पेमेंट कीजिएगा, तो इस पेमेंट मेथड कोई भी अपना के यहाँ पे GST लगेगा वो करके तो आपका फाइनल सबमिशन हो जाएगा। और कोई प्रॉब्लम है तो आप यहाँ से संपर्क भी कर सकते हैं पेमेंट को लेकर कोई दिक्कत आ रही है तो। हालांकि गूगल पे अगर से करिएगा तो आपको पैसा रिटर्न भी आ जाएगा अगर नहीं जमा हो रहा है तो। ये सब सेशन वाइज दिया है यहाँ पे, टोटल कैंडिडेट इतने अप्लाई किए हैं और पूरा डिटेल्स ये दिया है, अदर इन्फॉर्मेशन है। तो इस तरह से आपका फॉर्म अप्लाई हो जाएगा। जीएसटी का चार्ज भी दे दिया है यहाँ पे, स्कूल में दे दिया है, और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी देख सकते हैं कि किसके लिए कितना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, इन सब के लिए यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, लेकिन मैं थोड़ा थोड़ा इसे यहाँ पे बता देता हूँ। देख लीजिए, हर के लिए डिपार्टमेंट में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया है, लेकिन वही मास्टर डिग्री ही मांग रहा है। मिनिमम मास्टर डिग्री 55% के साथ होना चाहिए आपको। तो आप eligible school of language literature में भी है यहाँ पे, तो इसको पॉज करके भी देख सकते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, या इसको डाउनलोड करके भी देख सकते हैं। जो जैसा आपको अच्छा लगे, जैसा आपको सुविधा हो, आप कर सकते हैं यहाँ से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखकर। क्योंकि अगर एक घंटा का वीडियो हो जाएगा अगर इसको पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर ही बात करने लगेंगे तो हर सब्जेक्ट का। स्कूल ऑफ लाइफ साइंस के दिया, स्कूल ऑफ सोशल साइंस के दिया है, देख लीजिए यहाँ पे international centre for informal sector का दिया है यहाँ पे, और सेंटर फॉर इकोनॉमिक्स दिया है, हिस्ट्री दिया है, यहाँ पे सबका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है। यहाँ से आप डाउनलोड करके और भर के कंप्यूटर फिलोसफी दिया है यहाँ पे, तो सब पे जाके आप अप्लाई कर सकते हो। School of computer science भी है यहाँ पे, school PhD of physical science है यहाँ पे, और यहाँ पे है school of arts and aesthetics है, और है यहाँ पे आपको सब देख सकते। स्कूल ऑफ संस्कृत है, अटल बिहारी वाजपेयी क्या जो है ये है यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे school of centre for nano science है, तो इसमें भी है यहाँ पे। तो ये रहा पूरा डिटेल्स। तो ये हो गया नोटिफिकेशन इंफॉर्मेशन बुलेटिन का। अब आप यहाँ से सीधे आप क्लिक करके यहाँ पे प्रोसेसेस में क्लिक कर सकते हैं, तो जा सकते हैं और इस तरह से खुल जाएगा आपका पूरा प्रोसेस। तो मैं दिखा दिया हूँ। अब यहाँ से आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके और रजिस्ट्रेशन शुरू कर सकते हैं। देखिए खुल गया यहाँ पे। अब इसको फिल कीजिए, न्यू रजिस्ट्रेशन में फिल करना होता है, और यहाँ पे क्लिक करके आप प्रोसेस शुरू कर दीजिए। और यहाँ से देखिए सिलेक्ट कीजिएगा तो कोई सब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा, यस कीजिएगा और सबमिट कीजिएगा तो देखिए यहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर डाल के और इस तरह से हो जाएगा। तो ये रहा पीएचडी से रिलेटेड अपडेट। आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। अंत में ही कहना चाहूँगा मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। Thank you watching my channel.